चाइनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए नए वीडियो के नोटिपेकिशन के लिए बेल आइकों का बटन दबाएए मैं आपके लिए लेक्या था हूँ इंटर्वी कॉस्चन्स, मल्टिपल च्वाइस कॉस्चन्स for competitive exam, theory exam question rating, concept clearing for electrical aspirants दोस्तो, register opposes the flow of current, यह हम सबको पता है, अगर opposition होता है तो incoming current और outgoing current डिफरेंट क्यों नहीं होते लेकिन हम लोगों ने यही सिखाए देश्तो, कि opposition होता है तो फिर भी incoming current वह outgoing current होता है जैसे यहाँ पर मैंने दिखाया, 5 incoming, 5 outgoing तो ऐसा क्यों नहीं होता, 5 incoming और 3 outgoing क्योंकि opposition to reduce होना चाहिए तो hello दोस्तो, मैं हूँ तुशार स्वागत करता हूँ मेरी YouTube channel electrical उर्जा में, आज हम लोग यह confusion दूर करेंगे तो चले दोस्तो, शुरुआत करते हैं आज के वीडियो को यह समझने के लिए, मैं यहाँ पर एक simple analogy ले लेता हूँ यहाँ पर मैं water tap ले लेता हूँ, जो यहाँ पर एक case में मैंने दिखाया और यह second case है तो इसको हम लोग एक water pipe से, या simply pipe कह सकते हैं, उसको connect कर देंगे तो यहाँ पर मैंने एक pipe लिया है, और यहाँ पर एक pipe लिया है तो देखने में से ही पता चलता है दोस्तों कि पहले case में इसका thickness है, वो बहुत ही जादा है और दूसरी case में इसका thickness बहुत कम है, तो pipe का जो thickness है, वो incoming से लेकर outgoing तक same ही रहेगा चाहिए वो thickness में थोड़ी जादा जाड़ी हो, या thickness में कम हो, तो incoming और outgoing में उसका area same ही होता है तो दोस्तों अगर water tab on कर दे, तो इसमें जो water flow होगा, वो कैसे होगा, कि यहाँ पे water pressure बहुत ही कम होगा यानि कि water जो flow होगा, उसका pressure कम होगा, क्योंकि pipe का thickness बहुत जादा है और इस case में water का pressure होगा, वो बहुत ही जादा होगा, क्योंकि याई का thickness बहुत कम है तो ये day to day life में हम लोग observe भी करते हैं दोस्तों कि हम लोग के easily पता भी चल जाता है तो इसका मतलब क्या हो दोस्तों कि यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ incoming water pressure is equal to outgoing water pressure इसका मतलब अगर water tap on होता है और यह pipe का thickness incoming से लेकर outgoing तक same है उसके कारण यहाँ से जो water निकलेगा उसका water pressure और यहाँ का water pressure होगा वो same होगा जो मैं यहाँ पर भी लिख सकता हूँ तो incoming water pressure is equal to outgoing water pressure तो यह होगा है दोस्तों एक simple सा analogy अगर यह चीज़ आप समझ सकते हो तो अभी मैं आगे जो बताने वालो वो बहुत ही easy है वो आप लोग समझ जाओगे तो यहाँ पर मैं एक circuit ले लेता हूँ तो यहाँ पर है voltage source 200 volt और register है 100 ohm तो अगर इस circuit में current निकला जाए तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ V is equal to ion 2R और voltage 200 volt register है 100 ohm तो current आ जाएगा 200 divided by 100 जो है 2A इसका मतलब इस circuit से current जो flow होगा दोस्तों वो होगा 2A तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ incoming 2A और outgoing 2A जो हम लोगा confusion है वो भी clear हो जाएगा तो यहाँ पर भी लिख सकता हूँ incoming current is equal to outgoing current तो आप भी इस case को हम लोग यह उपर वाली case से compare करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर मैं लिखा था कि pipe का thickness जादा है तो water pressure कम होता है इसका मतलब है इस case के लिए अगर register का value जादा है तो current का value होता है कम तो यहाँ पर current का value कम है water pressure का भी value कम है लेकिन यहाँ पर incoming water और outgoing water same है तो इसका मतलब है दोस्तों कि incoming current और outgoing current भी same होता है तो यहाँ पर जैसे register का opposition ही यहाँ पर इस pipe का जो thickness है उसका opposition होता है और दोस्तों आपको पता है pipe का thickness यहाँ से लेकर यहाँ तक same होता है तो उसके कारण यह जो register का value है एक circuit ले लेता हूं voltage 200 volt और यहाँ पर register लेता हूं 50 ohm तो जैसे यहाँ के pipe का थिकनेश ज्यादा था याने के 100 ohm और यहाँ पर pipe का थिकनेश कम है तो यहाँ पर में register का value कम कर लेता हूं तो अभी current का value के आएगा V is equal to I into R 200 is equal to current into register होगा 50 तो I is equal to 200 divided by 50 तो उसका value आएगा 4 ampere तो इस circuit में जो current flow होगा अब होगा incoming current is equal to outgoing current that is 4 ampere incoming 4 ampere outgoing में तो जैसे यहाँ पर pipe का थिकनेश कम है याने के यह register का value क्या है दोस्तो कम है तो water pressure ज्यादा होता है इसका मतलब क्या होता है तो पानी का pressure यह current का जो होगा वो भी ज्यादा होगा लेकिन फिर भी incoming का current और outgoing का current सेमी होगा जैसे यहाँ प प्रूब भी हो जादा है दोस्तों कि incoming current जो होता है वही outgoing current होता है क्योंकि यह जो pipe का थिकने से वो water tap से inlet से लेकर outlet तक सेम होता है तो अगर मुझे इस outlet पर ज्यादा पानी चाहिए होगा दोस्तों तो मैं क्या करूँगा इस water के जो pipe उसका थिकने से आपे कम कर दूँगा उसके कारण अगर मुझे current ज्यादा चाहिए होगा तो मैं register का value कम कर दूँगा तो उसकी वज़े से register current increase और decrease हो जाता है लेकिन ऐसा कभी नहीं होता कि incoming में 2A जैसे आया और में 1A चला गया जोस्तों क्यूंकि register में ऐसी कोई technology नहीं है कि वो charge को store कर दे और कुछ charge जो बचा होगा water का वो कम जादा हो जाए तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों यह डैमेज हो जाएगा यहाँ पर कोई water store का technology नहीं है वैसे यहाँ पर कोई charge storage का technology भी नहीं है तो यह उसका answer दोस्तों कि incoming current register का वही होता है outgoing current तो यह जो thumbnail का जो मैंने यहाँ पर confuse लिखा था जो हम लोगों न तो वही सही है तो वीडियो आपको पसंद आगा है तो लाइक कीजिए चानल का सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकान का बटन दवाना ना भूलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग